अभी हमने एक led tester बनाया है जिसका खर्च मात्र दस रुपये आया है और इस टेस्टर की मदद से आप चाहे डीओबी हो, चाहे किसी भी तरह का आपका एमसीपीसीबी हो, चाहे आपका छोटी से छोटी एलईडी हो, आप सभी एलईडी को चेक कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ देख सकते हैं, मैं इसको एसी सप्लाई यहाँ पे दे देता हूँ, ठीक है। एसी सप्लाई दे देने के बाद अब इसका दोनों पार्ट टच करके भी आप सब चेक कर सकते हैं कि इसमें सप्लाई आया है या नहीं आया, ठीक है। इससे आप पूरा डीओबी यहाँ देखिए चेक कर सकते हैं, पूरा डीओबी आपका जल जाएगा। आप पूरा एमसीपीसीबी भी चेक कर सकते हैं, सॉरी यहाँ उल्टा है, देखिए पूरा एमसीपीसीबी भी चेक कर सकते हैं। आप एक एलईडी को भी चेक कर सकते हैं। इस तरह का आपका five M M, three M M कोई भी एलईडी हो उसको भी आप बड़े आराम से इस टेस्टर से चेक कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ देख सकते हैं हमारा एलईडी हमारा जल रहा है। तो आइए दोस्तों बताते हैं कि कैसे आप भी इस टेस्टर को मात्र दस रुपये में बना के और यूज में ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बताते हैं कैसे इस led tester को आप बना सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको ले लेना है चार डायोड, इसका नंबर है वन एन चार हज़ार सात। चार डायोड लेके आपको सबसे पहले इसका ब्रिज रेक्टिफायर बना लेना है। ब्रिज रेक्टिफायर कैसे बनाते हैं, देखिए चारों डायोड को ले लेना है और इसका आपको जो एनोड कैथोड होता है, जैसे कि यहाँ आपको मैं चीज़ बता दूँ, यहाँ पे जिधर ब्लैक साइड होता है ये एनोड होता है और जिधर एक सिल्वर पट्टी होता है वो कैथोड होता है, ठीक है। तो सभी का कैथोड एक साइड कर लेना है। तो दो डायोड उठा लीजिए इस तरह से, दो डायोड उठा के दोनों सिल्वर पट्टी एक साइड में होना चाहिए। उसके बाद यहाँ इसे जोड़ दीजिए। यहाँ दो डायोड जोड़ लेने के बाद इसको आप नीचे रख दीजिए। फिर दो डायोड उठाइए, इसका दोनों सिल्वर पट्टी एक साइड कर लीजिए और सिल्वर पट्टी को नहीं लपेटना है, आपको क्या करना है, यहाँ जो ब्लैक साइड वाला है इस वाले को आपको लपेट, यानी एनोड साइड को आपको यहाँ पे लपेट देना है। तो यहाँ एनोड साइड को लपेट देने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ जो नीचे आपने दो डायोड रखी इसको भी उठा लीजिए और इसको भी उठा लीजिए। यहाँ दोनों को उठा के आप इस तरह से यहाँ लगा दीजिए, चाहे ऐसे लगाइए चाहे आप इसको घुमा के ऐसे लगाइए, अब ये आपका उल्टा पुल्टा नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ मैं दोनों को बड़ी आसानी से यहाँ इस तरह से लपेट देता हूँ, यानी यहाँ जोड़ देता हूँ। आप आयरन से भी सोल्ड कर सकते हैं, हाथ से भी लपेट सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमारा फुल ब्रिज रेक्टिफायर बनके कंप्लीट हो चुका है। बन जाने के बाद इसका लेग मैं थोड़ा-थोड़ा कट कर देता हूँ। इस तरह से मैंने कट कर लिया। इसके बाद अब देखेंगे जो दोनों सिल्वर पट्टी एक साथ होगा ये हमारा हो जाता है प्लस का, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये जो दोनों सिल्वर पट्टी हमारा है एक प्लस हो गया, इसके ठीक सामने वाला यहाँ माइनस हो जाएगा और ये जो दोनों लेग बचे हुए हैं ये दोनों लेग हमारा एसी का हो जाता है, ठीक है। तो एसी हम इस पे देते हैं, उसके बाद यहाँ से यहाँ हमारा यहाँ से डीसी आउटपुट होता है। अब हमें क्या करना है, ले लेने हैं दो यहाँ पे रजिस्टर, जिसका वैल्यू है यहाँ पे देख सकते हैं ये पंद्रह किलो ओम, ठीक है, यहाँ आप देख सकते हैं पंद्रह किलो ओम का रजिस्टर आपको ले लेना है। ये हाफ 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 वाट में आप ले लेंगे तो अच्छा रहेगा। हाफ वाट में लेने के बाद अभी आपको क्या करना है, एक को प्लस पे और दूसरे को माइनस पे आपको यहाँ जोड़ देना है। तो जैसा कि यहाँ देख सकते हैं हमारे पास यहाँ जो प्लस माइनस है, प्लस पे जोड़ना है तो देखिए इसको मैं यहाँ से इस तरह से कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ माइनस, ये लेग हमारा माइनस है, ये प्लस है, तो दोनों पे आपको एक एक रजिस्टर जोड़ देना है। कैसे, यहाँ पे रजिस्टर में कोई प्लस या माइनस नहीं होता है, आप जिस साइड से चाहे रजिस्टर को जोड़ सकते हैं, ये उल्टा नहीं होगा। तो यहाँ मैंने माइनस पे जोड़ दिया और दूसरा वाला मैं यहाँ प्लस पे जोड़ देता हूँ। तो इस तरह से रजिस्टर लगा लेने के बाद, ठीक है, अब आपको ले लेना है एक एलईडी। एलईडी आप किसी भी कलर का ले सकते हैं, मैंने यहाँ रेड कलर का एलईडी लिया है। तो जब नया लेंगे तो ये बड़ा वाला लेगा आपको प्लस मिलेगा और छोटा वाला लेग माइनस होता है, ठीक है। तो इस एलईडी को क्या करना है, यहाँ जो माइनस साइड में, ठीक है, माइनस साइड में आपको एलईडी का माइनस आपको यहाँ इस तरह से यहाँ पे सोल्ड कर देना है। तो यहाँ मैंने माइनस एलईडी का माइनस अपने ब्रिज रेक्टिफायर के माइनस वाले साइड में यहाँ जो रजिस्टर लगा वहाँ पे जोड़ दिया। अब आपको ले लेना है प्रॉड या वायर, जो भी मतलब जिससे आप टेस्टिंग करना चाहते हैं उस तरह का आपको वायर ले लेना है। तो मैंने यहाँ देखिए प्रॉड छोटा सा लिया है। अब इसे आपको कनेक्ट करना है कैसे, इसका जो प्लस वाला यानी रेड वाला प्लस होगा तो प्लस साइड में आपको जोड़ देना है। ये प्लस साइड में जुड़ गया। इसके बाद जो हमारा माइनस वाला वायर है, यहाँ एलईडी के इस वाले पॉइंट पे हमें यहाँ जोड़ देना, जो खाली यहाँ पॉइंट है यहाँ पे इसे जोड़ देना है। ये जुड़ गया। इसके बाद हम एक रजिस्टर ले लेंगे, चूँकि इस सर्किट में हमारा कोई भी कहीं शॉर्टिंग वार्टिंग होता है, ठीक है, तो फॉल्ट ना हमारे आगे सप्लाई ना बाधित हो, इसके लिए हमें एक रजिस्टर यहाँ पे ले लेना है। एक रजिस्टेंस, इसको रजिस्टर रजिस्टेंस कुछ भी कहा जाता है दोस्तों, ऐसा मत कहिएगा कि रजिस्टर या रजिस्टेंस, ठीक है, दोनों कहा जाता है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इस रजिस्टेंस को हम जोड़ देंगे जो हमारा मेन एसी का जो दो पॉइंट है, इनमें से किसी भी एक पॉइंट पे हम इस रजिस्टर को लगा देंगे, ठीक है, किसी भी पॉइंट पे, कोई दिक्कत नहीं, चाहे इधर लगाइए चाहे उधर लगाइए। और एक चीज़ यहाँ बता दें, इस सर्किट को आप तभी बनाइएगा जब आप थोड़ा सा भी इलेक्ट्रिक या इलेक्ट्रॉनिक के बारे में आपको जानकारी हो, क्योंकि ये सर्किट बहुत ही डेंजर है, अगर आपको कहीं टच हो गया तो शॉक लग सकता है, ठीक है। तो ये सर्किट बनाते समय आपको ध्यान रखना है कि आपको अगर जानकारी है तो ही बनाए। तो यहाँ मैंने रेजिस्टेंस को लगा दिया है, ये सर्किट हमारा कंप्लीट हो चुका है। लेकिन इस तरह से खुला रखेंगे तो आपको दिक्कत हो सकता है कहाँ रखेंगे, इसलिए आप किसी भी ख़राब चार्जर का बॉक्स ले लीजिए। उस बॉक्स में खाली बॉक्स की हमको ज़रूरत है, यहाँ किसी भी और मटेरियल की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। देखिए मैंने सारा कुछ निकाल दिया है। अब इसके अंदर हमें यहाँ फिक्स करना है, लेकिन उससे पहले क्या है, यहाँ हम अपनी सप्लाई को इस पॉइंट से जोड़ देते हैं जिससे हमें चेकिंग करने में असुविधा ना हो, ठीक है। तो यहाँ देखिए दोनों पॉइंट, ये हमारा एक रजिस्टर वाला पॉइंट और एक दूसरा वाला पॉइंट, इस तरह से आप देखिए इस तरह से मोड़ के और यहाँ अच्छी तरह से यहाँ लगा के हम सोल्ड कर लेंगे। तो दोस्तों इस तरह से अपना सेटिंग कर लेना है कि कहीं शॉर्टिंग वगैरह ना होने लायक, ठीक है। देखिए यहाँ पे अच्छी तरह से कर लेना है, कोई टच ना करे। उसके बाद यहाँ एलईडी को बाहर निकालने के लिए यहाँ एक होल कर लिया मैंने, होल करके जिससे हमारा एलईडी बाहर से दिखाई दे। अब यहाँ पे वायर इस इस तरह से लगा उगा के और आप ग्लू की मदद से वायर को फिक्स कर लेंगे जिससे आपका वायर खींचे ना, ठीक है। तो यहाँ मैं एलईडी को अच्छी तरह से यहाँ पे कर लेता हूँ जिससे बाहर एलईडी हमारा दिखे। यहाँ देखिए मैंने एलईडी को लगा दिया है, ठीक है। एलईडी हमारा अब दिख रहा है। अब इसकी टेस्टिंग हम शुरू करते हैं क्योंकि हमारा सर्किट बनके कंप्लीट हो चुका है, हमारा जो led tester बनके कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ मैं इसे लगा देता हूँ। अभी देख सकते हैं कि इसमें कोई भी हमारा इंडिकेटर वगैरह नहीं चल रहा है, लेकिन इसे जैसे ही यहाँ टच करेंगे आपका इंडिकेटर जलने लगेगा, ठीक है। यहाँ देखिए जैसे टच करेंगे आपका इंडिकेटर जलने लगेगा। अब सबसे पहले इसका हम वोल्टेज चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे हमको कितना वोल्ट करंट ये मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ देखिए मल्टीमीटर को हम रखेंगे डीसी 200 वोल्ट के रेंज में। 200 वोल्ट में रखने के बाद अब हम यहाँ प्लस माइनस पे लगाएंगे, देखते हैं कितना वोल्ट करंट हमको ये दे रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमको वोल्टेज मिल रहा है एक सौ चौहत्तर, एक सौ पचहत्तर वोल्ट करंट हमको ये मिल रहा है, ठीक है। तो इससे हम बहुत तमाम तरह की एलईडी को चेक कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक हमारे पास ये एलईडी है फाइव एम एम की एलईडी, इसे चेक करते हैं कि इस ये जलती है या नहीं जलती है। तो यहाँ देखिए फाइव एम एम की एलईडी को हम चेक करेंगे तो देख सकते हैं जो हमारी फाइव एम एम की एलईडी है वो हम इसे चेक कर सकते हैं सही है या ख़राब है, ठीक है। इसके बाद हमारे पास एक बारह वोल्ट की स्ट्रिप लाइट है, ये देखिए बारह वोल्ट डीसी से ये जलाया जाता है, इसको हम चेक कर लेते हैं। यहाँ देख सकते हैं बारह वोल्ट की जो हमारी स्ट्रीट स्ट्रिप लाइट है, इसको भी हम यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि सही है या ख़राब है, ठीक है। और यहाँ पे अब डीओबी जैसे हम कोई चेक करना चाहते हैं, डीओबी में हमारा एक एक एलईडी को चेक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, देखिए ये चूँकि यहाँ पे सीरीज में सारा जुड़ा हुआ है, तो यहाँ देखिए एक एलईडी को भी हम चेक कर सकते हैं। इसके बाद दो एलईडी को भी चेक कर सकते हैं, इसमें जहाँ सर्किट इसका मिल जाए।
देखिए इसमें अच्छी तरह से नहीं समझ में आएगा, पूरा हम पूरा डीओबी भी चेक कर सकते हैं। कैसे, यहाँ पे देखिए जो दो पॉइंट होता हमारा मेन एसी का, जहाँ एल और एन जोड़ते हैं वहाँ पे दोनों पॉइंट हम लगाएंगे और पूरा डीओबी हमारा जल उठेगा। ठीक है, तो पूरा क्लियर होगा कि हमारा पूरा डीओबी सही है। इसके बाद इस तरह का जो हमारे पास एमसीपीसीबी होता है इसको भी हम चेक कर सकते हैं। यहाँ देखिए एक एलईडी, दो एलईडी, तीन एलईडी, चार एलईडी, पाँच एलईडी, छः एलईडी, ठीक है, उसके बाद सात एलईडी, यानी कि यहाँ देखिए पूरा हम पूरा एमसीपीसीबी ही एक साथ इससे चेक कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं पूरा एमसीपीसीबी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से मात्र पाँच से दस रुपये में आप led tester बना के और किसी भी प्रकार का एलईडी हो चाहे कितने वोल्ट का हो, आप उसको इसी तरह से चेक कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।